नमस्कार, आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल palmistry healer में स्वागत है। आज हम एक व्यक्ति जिनकी उम्र 19 इयर्स के करीब है, उनके हाथ का विश्लेषण करेंगे और देखेंगे क्या सही और गलत निकल के आता है। इनकी माँ ने इनका हाथ भेजा है और कहा है कि पढ़ाई छोड़ के बैठा हुआ है और कहता है कि मेरे को गाना सीखना है, गाना मैं सिंगर बनूंगा, एबीसी सिंगर की आती नहीं है, है। और दूसरी बात, किसी आर्कि किसी दो तीन जनों को दिखाया था हाथ, कोई कहता है आर्किटेक्ट बनेगा, कोई कहता है गवर्नमेंट जॉब बनेगा, बट लेकिन ये तो नौकरी छोड़ के बैठा हुआ है, आगे इसका जीवन क्या है जरा बताओ आप। तो अब इनको मैं पहले ही सलाह दे देता हूँ कि बिगड़ चुका है बच्चा, ध्यान रखिएगा, कोई भी इसकी लाइफ में अगर हो सके तो पढ़ाई ज़रूर कंप्लीट कराने की कोशिश करो। 20-21 साल तक तो पूरी कोशिश करो कि कुछ ना कुछ तो ज़रूर कर ले, वरना बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा इसको अपनी ज़िंदगी में, बहुत स्ट्रगल करेगा, बहुत कुछ करेगा। देखो ये रेखा दूर से ही चमकती हुई दिखाई दे रही है, इसके बाद तो इसका मन करेगा ही नहीं। ये साढ़े सत्रह और अठारह साल की है, यहाँ से इस टाइम पीरियड पे करना क्या, क्योंकि ये रेखाएं तो अभी यव का निशान इतना बना के बैठी हैं, ये देखो ये टाइम पीरियड पे यव का निशान बना के बैठी हैं और इसी के अंदर माइग्रेशंस की रेखा भी चल रही है। ये देखो ये रेखा चल रही है, इधर यव का निशान ये चल रहा है, ठीक है। आदतें गलत पड़ी हुई हैं, ये सब आदतों के निशान होते हैं अगर यहाँ पर ये चीज़ें बन जाएं। और इसी के साथ साथ ये रेखाएं यूं यूं ये यूं, ये क्या है, ये तो आपके आप ये तो गया लड़का, ये तो बाहर जाएगा, ये तो कुछ और करेगा, ये तो पढ़ने के लिए जाए तो बहुत अच्छी बात है भाई, माँ बाप को खुशी होती है, लेकिन ये तो लफंडरबाजी और ये वाली सारी चीज़ों के लिए जाए तो बहुत दुख वाली बात है। तो आज आपने क्या करना है, ये जो टाइम पीरियड आ रहा है, ये कोशिश करो इस टाइम पीरियड तक कोई चीज़ इसकी कंप्लीट कराने की कोशिश करो। यानी इसकी लाइफ में ये जो 20 साल तक कहीं उसके बाद बाहर जाने की सोच रहा है, वहाँ पर अंकुश लगा लीजिए। इक्कीसवां साल वेस्ट चला जाएगा, बाईसवें साल पर फिर ये मूव कर लेगा, हेल्प मांगेगा आपसे, यहीं से हेल्प माना नहीं मिलेगी तो ये फिर तेईसवें साल पे फिर चला जाएगा। ये बाईस से ही मन बना चुका है, फिर दोबारा आएगा जाएगा, कुछ और पैसे लेगा, सब कुछ करेगा। प्लीज़ मत कीजिए इसको। आज इस एनालिसिस का मतलब ये है कि इसकी पढ़ाई पर इसको फोकस कराओ, इसकी संगति से इसको दूर कराओ, वरना ये तो भटकता रहेगा। ये चीज़ याद रख लेना। अभी के बाद से ही मैंने कहा है कि इसका माइंड बाहर जाने को कर रहा है, किसी के कहने पर ये बाहर भी चला जाएगा बीस में, मत जाने दो, पढ़ाई करवाओ। और इक्कीसवां साल खराब जाएगा वहाँ पर, बाईस साल में फिर पैसा मांगेगा वहाँ पर, फिर या आपके पास आएगा कोई चीज़ मुझे पैसा दो या समथिंग मुझे कुछ करना है, और फिर वो तेईस साल में फिर ये कहीं चला जाएगा। ये है इसकी लाइफ।
ये यव का निशान ये करवा रहा है इसको, फिर भी ये देखो, ये फिर रेखा, फिर वह बाहर जा रहा है, ये फिर बाहर जा रहा है। यानी इसकी लाइफ में इसके बाद ये टाइम पीरियड के बाद ये फिर 25वें साल तक ये कहीं बाहर चला जाएगा और 28वें साल तक ये जो ये रेखा यहाँ पर आई है ये फिर वहाँ थोड़ा सा टिक कर काम करेगा। तो मुद्दा क्या है कि फिर वही वाली बात, छोटी मोटी कमाई करना, सब कुछ करना, लेकिन है गलत, गंदा समय, बिगड़ा हुआ टाइम पीरियड, ये सब यहाँ पर जा रहा है। ठीक है, जब कोई भी रेखा यहाँ पर ट्रायंगल बना के बैठी है, अब आप क्या सोचोगे, चलो थोड़ा बहुत कमा रहा है, इसकी शादी कर देते हो, स्पॉइल करा दोगे ज़िंदगी। देख रहे हो यहाँ से ये एक छोटा सा ट्रायंगल भी बना हुआ है, ये काम भी शुरू करना चाह रहा है अपना, यहाँ से आपने काम करा, ये देख रहे हो, ये काम, ये काम की रेखा है, सब कुछ सत्यानाश होने वाला है यहाँ पर, सब कुछ। पैसा मत लगवा लीजिएगा, उनतीस साल से अगर ये काम शुरू करना चाहे सत्यानाश हो जाएगा। इस टाइम पीरियड पे ट्रायंगल बने हुए हैं और ये रेखाएं बहुत कुछ कह रही हैं। तो उनतीस साल से लेकर इनकी लाइफ में इकतीसवें साल तक ये अपनी लाइफ में ये, ये सही नहीं जाएगा टाइम पीरियड, सत्यानाश होगा। साढ़े इकतीस से ये फिर दोबारा काम शुरू करेगा और चौंतीसवें साल तक ये अपनी लाइफ में फंस जा सकता है, किसी चीज़ों में जाकर ये फंस सकता है। ये देखो, ये रेखाएं जब बनी हुई हैं इसलिए तो प्लीज़ ध्यान रखिएगा इस चीज़ का। ये जो अब यव का निशान आया है ना, ये यव का निशान आया, अब इसके बाद से ये चौंतीस साल एक महीने से अपनी लाइफ में कुछ टेंशन लेनी, डिस्टरबेंस, यानी कुछ रियलाइजेशन हो रहा है इसको कि मेरी लाइफ में कुछ गलत चीज़ें हो गई हैं। अब यहाँ पर टेंशन, डिस्टरबेंस की रेखाएं यहाँ पर हो रही हैं। इस वाली रेखा पर जैसे ही आएगा ये सैंतीस साल एक महीना, ये कहेगा मैं बाहर जाके काम करूँगा, जो कि सही जाएगा। इसका बयालीस साल तक ये इसका समय सही जाएगा। तो ये रियलाइजेशन कहाँ से आ रही है इसको? सैंतीस साल एक महीने से आ रही है। इट मीन्स इसने अपने अपने सैंतीस साल तो खराब कर दिए ना, पैसा भी बर्बाद हुआ। आपने सोचा कि चलो शादी करा देंगे, ये काम भी करेगा, सब कुछ करेगा, टेंशन लेकर वो डिस्टरबेंस की रेखा निकल के आ रही है। इसके नाम पर कोई प्रॉपर्टी नहीं करनी है जब तक आप जिंदा हो, उसके बाद लिख के देना कि सारी प्रॉपर्टी इसके नाम पर जाएगी। लेकिन ये बयालीसवें साल के बाद भी तो काम ठप हो रहा है।
फिर ये साढ़े तरतालीस साल से जो है ये काम करेगा, जिसमें फिर हेल्थ इश्यूज आनी शुरू हो जाएंगी। फिर ये देखो ये चिन्ह बने हुए हैं, ठीक है, ये ये जो है समय सही है सड़ता जो ये टाइम पीरियड पर पर लेकिन हेल्थ इश्यूज और एक्सपेंडिचर्स आने शुरू हो गए। ये झूलती हुई रेखा चल रही है ना, तो ये बयालीसवां साल आ गया, ठीक है। अब साढ़े तरतालीस से ये काम शुरू करा, लेकिन यहाँ पर रेखा आ गई। ये चौवालीस साल तक जो है ये इसकी लाइफ में ऊपर ट्रायंगल बना हुआ था, नीचे ये रेखा है, तो इट मीन्स क्या हो रहा है कि डिस्टर्बेंस, खर्चे और ये सारी चीज़ें चल रही हैं, लेकिन 45 साल तक का सफ़र ऐसे ही चलेगा। ये रहा, यहाँ से 45 से 48वां साल जो है ये ये इसका ठीक जाएगा, एक काम करेगा ये इस। फिर 48 साल में फिर सोचेगा कि मुझे ना मैं मैं थोड़ा सा दूर काम करूं, समथिंग दूर जाकर काम करूं, तो वो इक्यावन साल ये रहा, इक्यावन साल तक ये काम करेगा। फिर कहेगा कि मुझे कहीं और जाना है, कुछ और करना है। इक्यावन साल से ये रेखा निकल के आई है, ये चौवन साल तक आई है। यहाँ के बाद ये कहेगा मुझे वापस आना है, यहाँ के बाद कहेगा मुझे वापस आना है। फिर आप जैसे ही वापस आएगा एक प्रॉपर्टी बेचेगा ये, ये फिर एक प्रॉपर्टी बेचेगा, ठीक है, ये प्रॉपर्टी बेचेगा, फिर खरीदेगा उसे। छियालीस साल तक जो है, छियालीस साल कह रहा हूँ, पचपन छप्पन पे प्रॉपर्टी बेचेगा, सत्तावन पर खरीद लेगा, ठीक है, सत्तावन पर खरीद लेगा। इसके बाद इसकी लाइफ जो है वो स्मूथ चलती हुई दिखाई दे रही है। यानी इसकी लाइफ का जो सफ़र है वो कहाँ से बीच में ठीक हुआ, ये सैंतीस साल के बाद एक रियलाइजेशन करी इसने, बयालीस साल तक एक काम चला इसका, फिर उसके बाद जो है फिर कुछ हेल्थ इश्यूज और सब कुछ खर्चे ज़्यादा हो गए साढ़े तरतालीस चौवालीस पैंतालीस तक, तो उसके बाद पैंतालीस से अड़तालीस साल इसका सही गया। अड़तालीस से फिर इक्यावन साल, जो अड़तालीस साल के बाद काम चेंज करा, अड़तालीस साल दो या तीन महीने से काम करेगा, इक्यावन साल तक ये उस काम को करेगा। फिर सोचेगा कि मुझे जो है आगे फिर कहीं और काम करना है। फिर चौवन के बाद ये वापस आने की सोचेगा, फिर अपनी प्रॉपर्टी को बेचेगा, फिर दूसरी जगह प्रॉपर्टी लेगा, फिर वहाँ पर काम करेगा, फिर इसकी लाइफ जो होगी वो सुधार पर आएगी। ये रेखा जो है जैसे ही यहाँ पर यहाँ तक चल रही है, फिर तो मैं इसकी लाइफ जो है वो बनते हुए देख रहा हूँ। 67 तक ये इसकी लाइफ जो है वह अच्छी चल रही है। फिर और प्रॉपर्टी बना रहा है समथिंग, ये उस प्रॉपर्टी का काम अगर करे, कोई मान के चलो कि रियल एस्टेट ब्रोकर बनता है या समथिंग कोई ऐसा काम जो खेत से रिलेटेड हो, या मान के चलो आपके पास कुछ प्रॉपर्टी है, उस प्रॉपर्टी पर दुकानें बनी हुई हैं या समथिंग बनी हुई है, उसका रेंट भी आ रहा है, समथिंग आ रहा है, उससे कमा रहा है, उससे अधिक आ, कुछ और काम, दो तीन काम और इकट्ठे कर रहा है। तो यानी ये काम जो इनका जो सफ़र निकलेगा वो बाद में निकलेगा, बहुत ऊपर की लाइफ में निकलेगा। आप जो पुश्तैनी प्रॉपर्टी छोड़ के जाओगे ये उससे बहुत अधिक सफल सफलता प्राप्त करेगा। लेकिन अभी आपने अभी आपने इसे सब कुछ दे दिया तो ये बर्बाद हो जाएगा, आपका पैसा भी बर्बाद कर देगा और सब कुछ कर देगा। तो मेरे हिसाब से कहाँ पर आपने इसे इसकी हेल्प करनी है वो समझ लीजिए कि कहाँ तक करनी है। यानी उनतीसवें साल पर जो भी पैसा लगाएगा वो नहीं लगा के देना, यानी वो इकतीस साल तक सत्यानाश वर्ड लिखा है मैंने, और फिर साढ़े इकतीस से फिर दोबारा काम करेगा, और जो कि चौंतीस साल तक जो है ये फंसने की रेखाएं हैं। यहाँ पर कोई गलत काम करेगा आप भी फंस सकते हो। बेटर रहेगा शादी सोच समझ के करना, क्योंकि पुलिस वर्ड मैंने लिखा हुआ है, पुलिस वर्ड लिखा हुआ है, यानी आप इसकी शादी बीच में करवा रहे हो और कुछ ऐसी चीजें हो जाती हैं तो वो भी गलत हो जाएगा। मैं तो चाहता हूं कि इसकी शादी जो एक्चुअल में जो शादी होनी चाहिए, क्योंकि जो टेंशन और डिस्टरबेंस की रेखाएं जो मैंने चौंतीस साल एक महीने से लेकर सैंतीस साल तक कह रखी हैं, यहाँ पर अगर शादी कराता है तो तो थोड़ा तीन साल डिस्टरबेंस का है, क्योंकि उसके बाद ये बाहर जा रहा है और काम भी ठीक हो रहा है बयालीस साल तक, तो वहाँ अगर आप शादी करा दो ना तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। चौंतीस साल के बाद कराओ तो शादी ज़्यादा अच्छा रहेगा। फिर उसके बाद साढ़े तैंतालीस और चौवालीस साल में हेल्थ इशू और एक्सपेंडिचर, पैंतालीसवां साल अच्छा नहीं जाएगा, और फिर उसके बाद जो है फिर थोड़ा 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 पैंतालीस से अड़तालीस में कोई कोई चीज़ खरीद ली समथिंग, ये रेखाएं हैं पैंतालीस से अड़तालीस में। फिर उसके बाद जो है आप अपनी लाइफ में इसकी एक लिख के देना कि इस साल के बाद से प्रॉपर्टी इसके नाम पर हो जाती है, ठीक है। तो तब जब ये अपने देख लेगा, पैसा निकालेगा, सब कुछ करेगा, तब तो मैं कह सकता हूं कि इसकी लाइफ सुधर सकती है। लेकिन अगर आप ये सोचो कि इसके नाम पर आप अभी दे दो और अब जो ये मांगे और उसको आप खुलवाते रहो, तो आप भी फंसोगे और इसकी लाइफ भी खराब होगी। मैं फिर कह रहा हूं कि ये रेखाएं सही नहीं हैं, मैं मैं चेक कर चुका हूं इसलिए कह रहा हूं ना। तो शादी में शादी में भी दिक्कतें आएंगी, इसलिए इसकी शादी अगर हो सके तो डिले कीजिएगा। चौंतीस के चौंतीस साल एक महीने तीन साल खराब जाएंगे, नो डाउट। मुझे यहां पर इस वाली टेंशन की ये वाली जो जो रेखा जो चल रही है ना, ये वाली जो चल रही है, ये कुछ नहीं होता, ये ये नहीं, लेकिन इससे पहले पहले रेखाएं गलत चल रही थी, वो वहां तक जो है इसकी शादी नहीं होनी चाहिए, बस इतना समझ लेना, नहीं तो पुलिस केस और ये सब कुछ होता हुआ दिखाई देगा। यहाँ पर रियलाइजेशन हो रही है, यहाँ तक ठीक है, और उसके बाद फिर मैंने कह दिया कि काम आप कर सकते हो। तो आपने जिनको दिखाया वो समझ नहीं पाए इनके हाथ की रेखाएं क्या हैं, और उन्होंने कह दिया कि ये आर्किटेक्ट बनेगा या समथिंग बनेगा। बट मैं ये कहता हूँ बहुत कुछ करेगा, ये स्ट्रगल करेगा, बाहर भी जाएगा, बहुत बाहर बाहर भी जाएगा, काम भी करेगा, पैसे भी बर्बाद करेगा, गलत आदतों पे लगेगा, शराब भी पी सकता है, जुआ भी खेल सकता है, सिगरेट भी पी सकता है और दूसरे काम भी कर सकता है। लेकिन इन सबसे बचने का बस एक ही तरीका है, अंकुश लगाओ, अंकुश लगाओ, अंकुश लगाओ। क्योंकि पुश्तैनी प्रॉपर्टी तो है, मिल रही है, पर उसको बचा के रखना। जब तक आप जिंदा हो अपने नाम पर रखो और उसके बाद फिर इसके नाम पर प्रॉपर्टी करो। लेकिन माँ और बाप का फ़र्ज़ होता है कि क्या होता है, वो थोड़े से जज्बात में बह जाते हैं कि नहीं बच्चा जो है सेट करने के लिए इसे पैसा लगाओ, तो टुकड़ों टुकड़ों में लगा कर देखना, टुकड़ों टुकड़ों में, ज़्यादा मत करना, क्योंकि मैं मानता हूँ माँ का दिल कुछ ऐसा ही होता है, वो वो लगा देती है, लेकिन ध्यान रखना अंगूठा ना लगा दे, यानी कोई साइन ना कर ले, कोई डुप्लीकेट साइन ना कर ले बच्चा, इसलिए थोड़ी सी चीज़ों को बचा कर चलना है, ठीक है। इसलिए बाकी तो कोशिश करेगा बीच में ये चीज़ें सुधार कर कुछ आगे बढ़ने के लिए। देखो यहाँ के बाद देखो ट्रायंगल्स बने हैं, ये प्रॉपर्टीज़, ये समथिंग, तो मेरे को जो ये बयालीसवां साल है ना, मैंने कहा कि यहाँ तक काम चल रहा है, समथिंग कर रहा है, उसके बाद फिर कुछ और इन्वेस्टमेंट्स, यहीं के बाद इससे कहो कि अगर रियल स्टेट में आ जाए, कोई ब्रोकर बन जाए, कंसल्टेंसी का काम कर ले, समथिंग कर ले, उसके बाद की ये रेखाएं जो हैं वो सही चल रही हैं। यहाँ से तो मुझे ये पीछे से रेखा आ रही है, ये आपकी आ रही है, ये आपकी आ रही है, ये इसकी आ रही है। ये वाला काम जो अगर शुरू करता पहले वो ये वाली रेखा बननी चाहिए थी, ये नहीं बननी चाहिए थी, ये आपकी रेखाएं बन के चल रही हैं। और ये जो है ये अपनी तरीके से जो है अपनी लाइफ को जीना चाह रहा है, ये वो रेखाएं हैं, ठीक है। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि रेखा अच्छी नहीं है, संभल के चले, ठीक है। बाकी रही विदेश जाने की, ये फितूर व्यक्ति होते हैं, ये फितूर मन में अगर आ गया विदेश में जाना है तो जाएंगे, वहां बर्बाद करेंगे अपने आप को, जाएंगे। ये तो रेखा बनी हुई है, नो डाउट मैं कह सकता हूं, पर लेकिन इनको कहो कि वेस्टेज की रेखाएं हैं, जाना, तड़ी मारना, मैं विदेश चला गया, मैं वहां पर गया, एक साल रहा, उसके बाद वापस आ गया, ये क्या है? ये ऐसी जिंदगी जीने का कोई फायदा नहीं है।
अगर ये बोलता है तो वो टाइम वेस्ट करना या समथिंग करना, वहां पर अपना ये कर रहा है, इसी को यहीं पर सेट करने की कोशिश करो, यहीं सब कुछ करने की कोशिश करो, बाहर मेरे हिसाब से मत भिजवाओ। आपके हाथ में आएगा नहीं, फिर भी मैं कह रहा हूं कोशिश करो, इसे इतना समझा दो, बेटा तेरा फ्यूचर जो है वो स्पॉइल हो रहा है, आज के बाद से ही स्पॉइल हो रहा है, जैसे ही रिलीज होता है सुन ले अपना फ्यूचर बेटा, अपना फ्यूचर सुन ले। मैं इसका दोनों हाथ चेक कर चुका हूं इसलिए कह रहा हूं। मैंने उस हाथ में क्या बोला था आपको कि ये रेखा जो है, ये वाला जो पॉइंट आ रहा है ये 24 साल का आ रहा है, 24 साल का आ रहा है। मैंने कहा था साढ़े चौबीस पच्चीस साल से ये क्या करेगा, कहीं जाएगा और उसके बाद जो है ये क्या करेगा, अपना कुछ काम करने की कोशिश करेगा, और जो कि फिर 28 साल तक करेगा, फिर 29 साल से एक काम शुरू करेगा। जब जैसे ही ये रेखा यहाँ पर आई, ये 29वें साल की रेखा निकल के आ रही है। अब 29 साल से मैंने कहा था कि इसकी लाइफ में उनतीस से लेकर ये दो बारी काम करेगा, सत्यानाश करेगा, एक 31 साल तक और एक उसके बाद 34 साल तक। उनतीस, तीस, इकतीस, बत्तीस, तैतीस, चौंतीस, यहाँ तक सब कुछ खराब चल रहा है, सब कुछ खराब चल रहा है, ठीक है। इसलिए कहा है कि यहाँ कम से कम पैसा लगवाया जाए, ठीक है। खर्चे की रेखा समथिंग काम शुरू कर रहा है ना, ये देखो यहाँ से काम शुरू कर रहा है इसलिए निकली है ये रेखाएं, आ गई समझ, ठीक है। तो इस चीज का ध्यान रखना, यानी ये 34 साल की रेखा निकल के आ चुकी है। अब मैंने कहा था 34 से लेकर 37 साल तक, मैं कह रहा हूं डिस्टर्बेंस है, टेंशन है, वो एक अलग मैटर है, बट फिर भी चीजें यहां पर शादी या समथिंग की जा सकती हैं। 34, 35, 36, 37, यहां देखो ये रेखाएं चल रही हैं, ये देखो ये बॉक्स बना हुआ है, फिर भी ठीक है, फिर भी ठीक है, ठीक है। अब उसी के बाद से फिर मैंने कहा था कि कहीं बाहर जाएगा समथिंग एंड then फिर वो 42 साल तक काम करेगा। देख लो आप ये रेखाएं 38, 39, 40, 41 और एक ये रेखा यहां से निकलकर 42 साल से तक ये काम करेगा। फिर मैंने कहा था कुछ एक्सपेंडिचर और हेल्थ इश्यूज आ रही हैं 43, 44 तक, ठीक है। फिर मैंने कहा था इसकी लाइफ में 45 साल से 48 साल तक इसका काम चलेगा।
छियालीस, सैंतालीस, अड़तालीस, ठीक है, ये चीज़ आ गई समझ। फिर मैंने कहा था कि यहाँ पर उसकी लाइफ में इक्यावन पर फिर मूव करेगा, ठीक है, और वो चौवन साल तक फिर वापसी की रेखाएं हैं, ठीक है, ये देख लो, ये देखो, और यहाँ से ये स्ट्रांगनेस दिख ही रही है इसकी लाइफ में, दिख रही है। तो भैया इसकी लाइफ में उसके बाद तो कोई दिक्कत है नहीं, प्रॉपर्टी भी है, सब कुछ है। इसलिए ये रेखा मुड़ी हुई थी। आप ये मत समझ लेना कि ये रेखाएं जब होती हैं ना तो शादी के बाद जो है लाइफ अच्छी होती है, बीवी की आदमी से किस्मत बनती है, ये होता है वो होता है वो है, नहीं, ना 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 ना। अब ये रेखाएं क्या कर रही हैं, किन रेखाओं के साथ टच है? ये वाली रेखा लंबी रेखा के साथ टच होके आ रही है, ये कहाँ जाने की कोशिश कर रही है, मैंने बाहर जाना है, फिर लड़ाई झगड़े, ये वाली सारी सब चीज़ें चल रही है, बाहर भी जाने की कोशिश कर रहा है, बाहर पैसा भी वेस्ट कर रहा है, सब कुछ कर रहा है, क्यों करवा रहे हो? बाकी आप लोगों के ऊपर है। मैं तो इसकी लाइफ में कह रहा हूँ कि टाइम इसका सही टाइम केवल केवल अगर मैं कहूँ चौंतीस साल से फिर भी मैं सही कह रहा हूँ। टेंशन है वो टेंशन झेली जा सकती है, इसके बाद से पैसा लगवाना शुरू कर दो इसके ऊपर, फिर ये सुधरना शुरू कर देगा, ये मैं गारंटी दे रहा हूँ। और लेकिन अभी आज से ही अगर आपने इसको अंकुश लगाना शुरू कर दिया कि बेटा ऐसे लाइफ नहीं जी जाती है, तो ये बहुत बदल जाएगा। पर लेकिन बहुत मेहनत करनी पड़ेगी आपको इसके लिए, ये चीज़ कह रहा हूँ। इसकी टेंशन तो आपको रहेगी रहेगी, ठीक है, ये तो रहेगी। ये है इसके हाथ में, ये देखो ना, ये रेखाएं कैसे चल रही हैं, ये देखो ये रेखाएं कैसे चल रही है, ऊपर जाके तरक्की की रेखाएं लिखी हैं, ये तो मुड़ी हुई रेखाएं चल रही हैं। दिक्कत देंगी लाइफ में। आप, आप बहुत कुछ छोड़ के जा रहे हो वो एक अलग मैटर है, बहुत कुछ छोड़ के जा रहे हो वो अलग मैटर है, ठीक है। ये है आप इनके हाथ का विश्लेषण। इसमें कौन से उपाय करने पड़ेंगे, देखो ओवरऑल तो मैं अगर कहूँ तो गुरु का उपाय इनको बेटर रहेगा, एक सूर्य का एक गुरु का, सूर्य का गुरु का, दो उपाय करो, क्योंकि शादी में दिक्कत और उसके बाद आदतों के कारण परिवार को जोड़ के रखना, ये सारी चीज़ें इसमें आती हैं। स्टडी में दिक्कत ये इसमें आती है, गुरु में आती है, ठीक है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। फॉर्मेशन सही नहीं है इसलिए कह रहा हूँ। बाकी तो आप लोग क्या कहोगे कि बहुत अच्छी लाइफ है, ये है वो है, मुझे पता लग रहा है ना कौन सी क्या लाइफ है क्या नहीं है।
ठीक है, इस चीज़ का ध्यान रखिए। बाकी इसकी लाइफ में शादी को थोड़ा सा डिले करें तभी अच्छा रहेगा। पूरी कैलकुलेशन बैठी हुई है कि लड़ाई झगड़े और समथिंग की रेखाएं और फिर ये बाहर जाना एंड समथिंग करना, ठीक है, ये पूरी कैलकुलेशंस वही बैठी हुई है, दोनों जुड़ी हुई हैं रेखाएं, इसलिए कह रहा हूं बहुत दिक्कत आएगी। ठीक है, धन्यवाद।